हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रथमेश रंजनी और मैं आप सभी का PW सरकारी एग्जाम चैनल के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कल दिल्ली के विज्ञान भवन में 68th national film awards को डिस्ट्रीब्यूट किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी और information and broadcasting minister Anurag Thakur ji ने इन पुरस्कारों को वितरित किया है। National film awards आपकी किसी भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इन अवार्ड्स को कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन डिस्ट्रीब्यूट नहीं करता है, ये अवार्ड्स भारत सरकार की ओर से दिए जाते हैं, इसीलिए वेरियस एग्जामिनेशन के अंदर इन अवार्ड से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। इस बार के अवार्ड साल 2020 के लिए दिए गए हैं। 2019 के बाद देश में लॉकडाउन लग गया, कोविड 19 के कारण इन अवार्ड्स को नहीं दिया जा सका था और इसीलिए 2022 में इन अवार्ड्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। पर यह पॉइंट याद रखिएगा कि ये अवार्ड्स 2020 के लिए दिए गए हैं। अब national film awards की बात की जाए तो यहां पर ऐसा नहीं होता है कि किसी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज की सिनेमा को लेकर ये अवार्ड दिया गया है। भारत के अंदर जो पूरा हमारा सिनेमा जगत है, चाहे फिर हम तमिल सिनेमा की सिनेमा की बात की जाए, बॉलीवुड मूवीज की बात कर ली जाए, मलयालम सिनेमा की बात कर ली जाए, इन सभी सिनेमा जगत के अंदर से जो भी बेस्ट मूवीज है, बेस्ट एक्टर है, बेस्ट एक्ट्रेस है, उनको ये अवार्ड भारत सरकार की तरफ से दिया जाता है और ऑफिशियली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का यह अवार्ड है जो कि काफी प्रेस्टीजियस होता है। आगे अगर बात की जाए, इन पुरस्कारों को 1954 के अंदर स्टैब्लिश किया गया था। 1953 तक आते आते भारत में सिनेमा की पॉपुलैरिटी बढ़ने लगी थी और इसी को देखते हुए 1954 में भारत सरकार ने इन अवार्ड्स को देने की घोषणा करी। पूरे देश से कई मूवीज के नॉमिनेशन इसके अंदर आते हैं। जैसे इस बार 305 मूवी को नॉमिनेट किया गया था national film awards के अंदर और इन्हीं मूवीज के अंदर से फिर best actor, best actress, best movies के अवार्ड्स दिए जाते हैं। इस बार के जो national film awards हैं वो 2020 के लिए दिए जा रहे हैं। अब ये अवार्ड्स को डिसाइड कौन करता है कि किस मूवी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया जाएगा? देखिए, यहां पर एक 10 मेंबर्स की जूरी होती है जिसके एक चेयरमैन होते हैं। चेयरमैन अलग होते हैं, याद रखिएगा, 10 मेंबर्स होते हैं और एक चेयरमैन होते हैं। तो 10 मेंबर की जूरी होती है, एक चेयरमैन होते हैं। इस बार के जो चेयरमैन थे उनका नाम था विपुल शाह, ये चेयरपर्सन थे और ये जूरी सिलेक्ट करती है डिफरेंट डिफरेंट अवार्ड्स को डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर। याद रखिएगा, चेयरमैन का नाम याद रखिएगा, इस बार के जो चेयरमैन थे वो थे विपुल शाह। आगे बात कर ली जाए, कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं। पहला याद रखिएगा कि जो मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट्स का अवार्ड दिया गया है वो मिला है इस बार मध्य प्रदेश को। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। मध्य प्रदेश के साथ साथ उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को भी स्पेशल thanks दिया गया है, पर जो अवार्ड मिला है वो अवार्ड दिया गया है मध्य प्रदेश को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट। देखिए, मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का मतलब ये होता है कि जहां पर शूटिंग करना काफी आसान होता है, सरकार के रिस्ट्रिक्शंस कम होते हैं। तो ये याद रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इसके बाद सिनेमा के ऊपर जो बेस्ट बुक का अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है द लॉन्गेस्ट किस को, और ये लिखा, लिखा है इस, इसे किश्वर देसाई ने। तो सिनेमा के अंदर जो बेस्ट बुक लिखी है उसके लिए भी इसमें अवार्ड दिया जाता है, और इस बार का जो बेस्ट बुक का अवार्ड मिला है वो मिला है किश्वर देसाई को। आगे हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स की। देखिए अब ये अवार्ड्स ऐसे हैं जो डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जैसे बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला है, सारी फिल्म्स पूरे सिनेमा जगत के अंदर सबसे अच्छी मूवी का अवार्ड किसे मिला है, इस बात को याद रखिएगा ये अवार्ड साल 2020 के लिए दिए गए। तो यहां पर बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड दिया गया है तमिल मूवी सुरारई पोट्रू को। याद रखिएगा ये मूवी काफी फेमस थी, एक फेमस एक्टर हैं सूर्या, उनकी ये मूवी है और इस मूवी को बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड दिया गया है। आगे अगर बात की जाए बेस्ट एक्टर की बात की जाए तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड दो व्यक्तियों को दिया गया है, दो लोगों को दिया गया है। पहले यहां पर है सूर्या और दूसरे यहां पर है अजय देवगन। अजय देवगन को उनकी मूवी तानाजी के लिए अवार्ड दिया गया है। ऐसा होता है कई बार कि बेस्ट एक्टर का अवार्ड दो लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, कई बार यह भी होता है कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी दो लोगों को दिया जाता है। इस बार बेस्ट एक्टर का अवार्ड दो लोगों को दिया गया है, पहले हमारे सूर्या, दूसरे हैं अजय देवगन। आगे हम कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स की बात करेंगे। अब बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट डायरेक्शन का अवार्ड दिया गया है सच्चिदानंदन के आर को। याद रखिएगा सच्चिदानंदन के आर ये एक मलयालम डायरेक्टर है, इनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है। किस मूवी के लिए दिया गया है? मूवी याद रखिएगा अय्यप्पनुम कोशियुम, इस मूवी के लिए दिया गया है। काफी फेमस मूवी है, आप देखेंगे तो कई अवार्ड्स इस मूवी को मिले हैं। अब आगे हम बात करते हैं बेस्ट एक्टर्स, एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है अपर्णा बाला मुरली को। अपर्णा बाला मुरली को अवार्ड दिया गया है। याद रखिएगा सूर्या और सूर्या के साथ साथ अपर्णा बाला मुरली को ये जो अवार्ड मिला है बेस्ट एक्टर का और बेस्ट एक्ट्रेस का, ये सेम मूवी के लिए मिला है और ये वही मूवी है जिसे बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड भी मिला है। मूवी का नाम है सुरारई पोट्रू। आगे हम बात करते हैं बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है टेस्टिमोनी ऑफ एना को। याद रखिएगा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपकी एग्जामिनेशन के अंदर। बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड किसी और मूवी को मिला है। आगे हम बात करते हैं best popular film providing wholesome entertainment, ऐसी मूवी जो बहुत पॉपुलर थी और जो बहुत एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करा है जिसने, इसका अवार्ड मिला है तानाजी को। अजय देवगन की मूवी तानाजी को ये अवार्ड मिला है। तो इस बात को याद रखिएगा कि तानाजी को बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड नहीं मिला है, वो किसी और मूवी को मिला है। तानाजी को जो अवार्ड दिया गया है वो है बेस्ट पॉपुलर फिल्म का, और ये अवार्ड दिया है किसने दिया, ये national film awards के अंदर दिए गए हैं अवार्ड्स और 2020 के लिए। आगे बात करते हैं।
Best children's film, best children film का अवार्ड दिया गया है सुमी को। ये एक मराठी मूवी है, इस मूवी को बेस्ट चिल्ड्रन फिल्म का अवार्ड दिया गया है। आगे बात की जाए best debut film of a director. Debut film का मतलब ये होता है कि पहली फिल्म, किसी डायरेक्टर की पहली फिल्म, तो ये अवार्ड मिला है मंडालिया को, याद रखिएगा। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट नाम यहां पर है, तो उन नामों को याद रखना जरूरी है बिकॉज आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। आगे हम बात करते हैं बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड दिया गया है तुलसीदास जूनियर को। आगे बात की जाए बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया है राहुल देश पांडे को और बेस्ट फीमेल सिंगर का अवार्ड दिया गया है निंजी अम्मा को। देखिए इस तरह के अवार्ड से जब भी क्वेश्चन आते हैं तो वो आपसे डायरेक्टली पूछे जाएंगे। जैसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है, इस बार बेस्ट एक्टर का अवार्ड दो लोगों को मिला है, एक अजय देवगन है और एक सूर्या है। अजय देवगन को यह अवार्ड तीसरी बार मिला है। इसके पहले भी उनकी दो मूवीज, पहली मूवी थी जख्म जो कि 1998 के अंदर आई थी, उस टाइम पर भी उन्हें national film awards मिला था और उसके बाद the legend of Bhagat Singh movie के लिए भी उनको अवार्ड मिला था। तो याद रखिएगा अजय देवगन को अवार्ड तीसरी बार मिल रहा है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। आगे हम बात करेंगे best music director. Best music director में सॉन्ग्स के लिए जो अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है एस थमन को। आगे बात की जाए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड दिया गया है बीजू मेनन को और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का जो अवार्ड दिया गया वो दिया गया लक्ष्मी प्रिया चंद्रमौली को। पूछे जा सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, तो आपको ध्यान रखना है। अब आगे एक बड़ा इंपॉर्टेंट अवार्ड है दादा साहब फाल्के पुरस्कार। यह पुरस्कार सिनेमा जगत में उस व्यक्ति को दिया जाता है जिसने उत्कृष्ट योगदान दिया है सिनेमा को डेवलप करने के लिए, और इस बार यह अवार्ड दिया गया है आशा पारेख जी को। आशा पारेख जी ने 95 से ज्यादा मूवीज के अंदर काम किया है। अब दादा साहब फाल्के अवार्ड की बात की जाए तो 1969 के अंदर इसे स्टैब्लिश किया गया था। दादा साहब फाल्के को फादर ऑफ इंडियन सिनेमा भी कहा जाता है और उनकी याद में इस अवार्ड को दिया जाता है। और यह अवार्ड इस बार दिया गया है आशा पारेख जी को, जो कि एक हिंदी मूवीज की अभिनेत्री हैं और काफी रिनोन मूवीज के अंदर इन्होंने काम करा है। तो ये हमारे सारे नेशनल अवार्ड्स थे जो दिए गए हैं, ये सिक्सटी एट्थ नेशनल अवार्ड्स थे और साल 2020 के लिए थे। ये पॉइंट याद रखिएगा क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, इस तरह के क्वेश्चंस डायरेक्टली आपको आते हैं। चलिए ठीक है, आप इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, आप सभी अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।